अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं akhtarraheman और आप देख रहे हैं official Akhtar Raheman sir YouTube channel. जैसे कि आप तमाम लोग जानते हो कि 14 तारीख को जो है सीटेट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और फॉर्म भरने की प्रक्रिया जो है वो 20 जुलाई के बाद कभी भी शुरू हो सकती है। 20 से 30 जुलाई के दरमियान आपकी फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू हो जाएंगी। तो फॉर्म फिल करने से पहले कुछ बातें हैं, कुछ मुद्दे हैं जो आपको जान लेना बहुत ज़रूरी है। आपने लैंग्वेज कौन सी सिलेक्ट करनी है, Exam pattern किस तरीके से होगा, एग्ज़ाम किस तरीके से होगा, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, पेपर एक में क्या होता है, पेपर दो में क्या होता है, ये तमाम चीज़ें आपको जो है फॉर्म भर लेने से पहले जान लेना है। तो देखिए, सीटेट का जो फॉर्म भरने की प्रक्रिया है वो अब अगले कुछ ही दिनों में, मतलब आज 18 तारीख है, अगले 3-4 दिन में सीटेट की फॉर्म भरने की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो जाएंगी। साथ ही साथ अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप तमाम से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद अगर आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करते हो तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, तो चीज़ें आप तक नहीं पहुंचती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। तमाम स्टूडेंट तक सीटेट का अभी माहौल चल रहा है तो तमाम सीटेट से रिलेटेड स्टूडेंट तक ये वीडियो ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको चीज़ें बेहतर लगती है तो कमेंट्स कर कर अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। वीडियो शुरू करते हैं हम। तो सबसे पहले सीटेट जो होता है वो ऑनलाइन मोड पर होगा और साथ ही साथ इसमें जो है कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है ना। ऑनलाइन मोड पर होगा, कोई नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है, यानी आप जितने सवाल सही करोगे आपको उतने नंबर मिलेंगे, जितने सवाल आप गलत करोगे उतने सवाल के जो मार्क्स आपके कट जाएंगे। 150 मार्क्स के दोनों पेपर होते हैं, पेपर 1 पेपर 2, दोनों पेपर जो है सेम 150 मार्क्स के होते हैं। 150 मिनट इनके लिए टाइम मिलता है, मीन्स 2.5 घंटे का वक्त आपको दिया जाता है। और साथ ही साथ पेपर वन में, पेपर वन को जो है 5 हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। ये सबसे मेन बात है कि पेपर 1 के लिए कौन पात्र है वो हमने पिछली वीडियो में भी बताया था, फिर से एक बार रिपीट करता हूँ कि पेपर 1 जो है उसको 5 हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। देखो पीछे स्लाइड में चीज़ें आपको दिख भी रही है, पेपर 1 का जो पैटर्न है वो आपको नजर आ रहा है। 5 हिस्सों में इसको डिवाइड किया जाता है। 150 मार्क्स का एक पेपर होता है और 150 मिनट इसके लिए दिए जाते हैं। समझो कि एक मार्क्स के लिए 1 मिनट आपको दिया जाएगा। एमसीक्यू आपको 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन आता है उसके नीचे 4 ऑप्शन आते हैं, इसको हम एमसीक्यू कहते हैं, ठीक है ना। और दूसरी बात, इसमें जो पहला टॉपिक होता है, आप देख रहे हैं पीछे कि पहला जो सब्जेक्ट होता है वो होता है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी। इसका अर्थ होता है बाल विकास एवं अध्यापन शास्त्र। ये हमारा कंपलसरी पेपर है, ये पेपर 1 में भी होता है, पेपर 2 में भी होता है। तो 30 मार्क्स का ये पेपर होता है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, बाल विकास एवं अध्यापन शास्त्र। ये होते हैं हम, हम बात कर रहे हैं पेपर 1 की। पेपर 1 में दूसरा जो टॉपिक होता है, इसको मैंने कहा कि 5 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। इसमें जो दूसरा टॉपिक होता है वो होता है मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स जो है कंपलसरी होता है पेपर में, पेपर वन में पांचों टॉपिक जो है वो कंपलसरी होते हैं, पांचों सब्जेक्ट जो है वो कंपलसरी होते हैं। तो मैथमेटिक्स होता है, मैथमेटिक्स होता है तीस नंबर का। और उसके बाद होता है इन्वायरमेंट, जिसको हम पर्यावरण कहते हैं, ये होता है तीस मार्क्स का, नब्बे मार्क्स हो चुके हैं। और लैंग्वेज एक और लैंग्वेज दो, इसके बाद इस तरीके से ये पेपर होता है। तो लैंग्वेज एक में आप जो है आपको H S C D Ed के बाद पेपर वन देना होता है, ठीक है, और बीएड वाले भी इसको दे सकते हैं। तो लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू आपने वो सिलेक्ट करनी है जो लैंग्वेज का ताल्लुक आपसे है, या आप जिस लैंग्वेज को जानते हो, जो कॉलेज में आपने लैंग्वेज के, ग्यारहवीं बारहवीं में जो लैंग्वेज के, जैसा कि उर्दू मीडियम के बच्चे होते हैं वो उर्दू या इंग्लिश ले सकते हैं, उर्दू या हिंदी ले सकते हैं। और जिस तरीके से मराठी मीडियम के जो स्टूडेंट होते हैं वो मराठी के साथ हिंदी ले सकते हैं, मराठी के साथ उर्दू ले सकते हैं। मतलब मैं आपको एक सजेस्ट करूँगा कि फर्स्ट लैंग्वेज आपने वो रखना है जो आपकी परफेक्ट लैंग्वेज है, क्योंकि फर्स्ट लैंग्वेज थोड़ी मुश्किल आती है और सेकंड लैंग्वेज उससे थोड़ी आसान आती है। जैसा उर्दू मीडियम के बच्चे तो उन्होंने अपनी पहली लैंग्वेज उर्दू सिलेक्ट करनी है और दूसरी लैंग्वेज जो है उन्होंने अपनी इंग्लिश, हिंदी, मराठी, जो भी आपको लगता है ना, क्योंकि दूसरा दूसरी लैंग्वेज का पेपर थोड़ा आसान होता है और फर्स्ट लैंग्वेज का पेपर थोड़ा मुश्किल होता है। इसी तरीके से आपने लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। लैंग्वेज का बड़ा मसला है क्योंकि मैथमेटिक्स तो आपको आना ही है, पर्यावरण इन्वायरमेंट तो आपको आना ही है और चाइल्ड डेवलपमेंट, ये तीनों सब्जेक्ट कंपलसरी है। लेकिन लैंग्वेज जो है पहली लैंग्वेज वही सिलेक्ट करना है जो आपको ज़्यादा बेहतर लगती है, जिसमें आप ज़्यादा पक्के हो। दूसरी लैंग्वेज वो होती है जो आसान आपको लगती है, वो लैंग्वेज लेना चाहिए, क्योंकि पहली लैंग्वेज जो है वो थोड़ी डिफिकल्ट आती है और दूसरी लैंग्वेज जो है वो थोड़ी आसान होती है। इसके बाद हम पेपर टू का पैटर्न देखते हैं। पेपर टू का पैटर्न किस तरीके, पेपर टू के अंदर जो है आपने पेपर टू में भी आपको जो पहला आपका सब्जेक्ट होता है वो होता है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, बाल विकास एवं अध्यापन शास्त्र। ये टॉप, ये जो पेपर है, ये सब जो सब्जेक्ट है यहाँ पर भी कंपलसरी होता है। उसके बाद पेपर टू की जहाँ तक हम बात करते हैं, इसमें दूसरा जो दूसरा जो सब्जेक्ट आता है, दूसरा जो विषय आता है वो होता है साठ नंबर के लिए। जो बीए वाले स्टूडेंट है वो जो होते हैं इसको जिसको हम एसएसटी सोशल साइंस कहते हैं वो ले सकते हैं। आपको पीछे स्लाइड में दिख रहा है कि बीए वाले स्टूडेंट जो है वो सोशल साइंस लेते हैं साठ मार्क्स का, यानी क्वेश्चन नंबर इकतीस से लेकर क्वेश्चन नंबर नब्बे तक सोशल साइंस का हिस्सा होता है। और जो साइंस वाले बच्चे हैं, जो कॉमर्स वाले बच्चे, वो मैथमेटिक्स प्लस साइंस इस तरीके से सब्जेक्ट लेते हैं। तो इकतीस से लेकर नब्बे नंबर तक मैथमेटिक्स प्लस साइंस इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। ये दूसरे पेपर का फॉर्मेट हम आपको बता रहे हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इक्यानवे से लेकर 120 तक जो आता है वो लैंग्वेज एक आती है। तो लैंग्वेज एक आपने वही सिलेक्ट करनी है जो आपकी बहुत ज़्यादा बेहतर है। जैसा मैंने मराठी लैंग्वेज सिलेक्ट किया था, आप लोगों की उर्दू ज़्यादा बेहतर लैंग्वेज है तो आपने उर्दू लैंग्वेज नंबर एक में लेनी है, जो इक्यानवे से लेकर 120 तक क्वेश्चन आते हैं। और लैंग्वेज टू जो है वो 121 से लेकर 150 नंबर तक क्वेश्चन आते हैं। लैंग्वेज टू वो लेना है जो आपको आती है और जो आपको आसान भी लगती है। लैंग्वेज एक और लैंग्वेज टू में यही फ़र्क है कि लैंग्वेज एक जो होती है वो थोड़ी मुश्किल होती है और लैंग्वेज टू जो होती है वो उससे थोड़ी आसान होती है। तो मतलब हमने लैंग्वेज एक ऐसी सिलेक्ट करनी है, नहीं तो आप क्या करोगे, उर्दू दूसरी लैंग्वेज ले लोगे और जो इंग्लिश पहली लैंग्वेज ले लोगे, या जो भी आपको लैंग्वेज उतनी खास नहीं है, आप जिसमें उतने पक्के नहीं हो, अगर वो आपको आपने वो फर्स्ट लैंग्वेज सिलेक्ट कर लिए तो याद रखो कि फर्स्ट लैंग्वेज का पेपर जो है थोड़ा सा मुश्किल आता है।
ये हो गई सीटेट 2022 दिसंबर में होने वाली बात। और पेपर किस तरीके से होगा, देखिए पेपर जो है पूरा महीना भर चलेगा दिसंबर की, जैसा कि पिछले साल हुआ ना, जनवरी तक चला, दिसंबर से लेकर जनवरी तक चला, तो ऑनलाइन मोड पर पेपर है। जिस तरीके से नेट की परीक्षा हुआ करती थी उसी तरीके से अब सीटेट की परीक्षा भी होती है, रोज़ पेपर होते हैं और पेपर एक एक महीना चलते हैं। तो इसी तरीके से सीटेट का भी पेपर होगा। और आपने अगर सीटेट को क्रॉस करना है, सीटेट को आपने क्रैक करना है, तो आपने अभी से जो है सीटेट की सीटेट की जो चीज़ें हैं, आपके जो सब्जेक्ट है, आपके जो नोट्स है, उसको आपने जमाना शुरू कर देना है। साथ ही साथ ऑनलाइन वीडियोस भी आपने देखने। सीटेट पास होने का यही तरीका होता है। मतलब सीटेट बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है, कुछ भी नहीं है। मैं बताऊंगा आपको कि सीटेट जो है कुछ भी नहीं है। मतलब जिस तरीके से हम चीज़ों को फेस करते हैं, तो मैं आपको यही कहूँगा मोटिवेट करने के लिए, या सच्ची बात है कि सीटेट कुछ भी नहीं है, बस आपने जो है अपनी तैयारी में लग जाना है। आप थोड़ा थोड़ा भी रोज़ करोगे, दो दो घंटे, एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा भी कुछ दिन, और फिर आप जो लास्ट में पिक करोगे एकदम चार चार पाँच पाँच घंटे, तो आप सीटेट आराम से सौ एक सौ दस नंबर आप इसके अंदर निकाल सकते हो। बट आपने सिलेक्शन जो है आपके सब्जेक्ट का बेहतर करना है, और आपने जो नोट्स है, आपकी जो भी चीज़ें है वो आपने बिल्कुल तैयारी के साथ में अभी लग जाना है। आप अपने सेल्फ नोट्स बनाओ, आप पढ़ते हो चीज़ों को, जो चीज़ आपको मुश्किल लगती है वो चीज़ें आप नोट करते चलो। और साथ ही साथ अपनी जो भी चीज़ें ना, आप अपना जो खुद का साठा होता है, अपनी जो खुद की चीज़ें होती है वो चीज़ें आप जमा करते चलो, तो यकीनन आपका सीटेट जो है वो बहुत अच्छे से क्रॉस हो जाएगा। तो ये कुछ बातें, पेपर जो है ऑनलाइन मोड होगा और एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चन आएंगे। साथ ही साथ पेपर वन में क्या करना है, पेपर टू में क्या करना है, ये सारी बातें हमने आपको बता दी। सिर्फ एक ही चीज़ है, अपना खुद का नियोजन कीजिए। अपना खुद का नियोजन आपको बेहतर बनाता है। किसी की बात किसी की बात सुनना नहीं है, कुछ नहीं करना है। और सीटेट एकदम आसान है, सबसे आसान है, महाटेट से बहुत ज़्यादा ही आसान है। तो मैं आपसे एक ही बात करता हूँ कि अगर आप यहाँ से दिसंबर तक अगर आपने अपनी थोड़ी थोड़ी भी तैयारी की, ज़्यादा नहीं एक डेढ़ घंटा भी अगर रोज़ आपने सीटेट के लिए दिया है, आप उन उन चीज़ों से जुड़े रहे, आप उन चीज़ों में ध्यान देते रहे। हमारे ग्रुप में करीब साढ़े सात सौ स्टूडेंट है व्हाट्सअप ग्रुप में, तो मैं उनको यही हिदायतें देता हूँ, मतलब कि अगर आप सिर्फ ना इसको पॉजिटिव लेंगे और बहुत आसान तरीके से लेंगे इसको, तो बिल्कुल सीटेट जो है आप लोगों का हो जाएगा। तो यही बातें आपसे करनी थी। और कुछ सवाल होते हैं तो हमें कमेंट्स में आपके सवाल पूछिए, और जो भी चीज़ें हैं ना सीटेट से रिलेटेड हमसे पूछिए, जितना भी हमको आता है वो आपको बताने की कोशिश करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स कर कर अपने जवाब बताइए, और अदर स्टूडेंट तक, अदर ग्रुप में या जिसको भी ज़रूरत है उस तक इस चैनल को या इस वीडियो को जो है शेयर कीजिए। अगले वीडियो में हम कुछ और बेहतर चीज़ें लेकर आपके लिए आते हैं। तब तक अल्लाह हाफिज़।